हेलो एवरीवन, हाय, कैसे हैं आप सब लोग दोस्तों। मेरा नाम है उर्वशी जोशी एंड ये है मेरा channel triple three Highpriestess. दोस्तों आज हम बात करेंगे Vadik jyotish के बारे में। अम, बहुत सारे लोग जो इस अवेकनिंग के प्रोसेस में हैं, कुछ लोग जो हैं जो स्पिरिचुअल अवेकनिंग के प्रोसेस में हैं, कुछ लोग इस स्पिरिचुअल अवेकनिंग को पूरी तरीके से समझ चुके हैं। वो ये जान चुके हैं कि ये एक इंटरनल यात्रा है, ये एक अंदर की यात्रा है जहाँ पे कि हमें धीरे धीरे अगर हम खुद के ऊपर काम करते हैं तो हम असेंड होते हैं और हमारे एक एक चक्रा क्लेंज होते हैं और हमारे बुरे कर्म जो हैं वो रिलीज़ होते हैं। एट द सेम टाइम हमें बहुत सारी रियलाइजेशंस होती हैं और कहीं ना कहीं हम अपने बेटर वर्जन में आते चले जाते हैं और जैसे जैसे हम अपने अच्छे स्वरूप में आते चले जाते हैं वैसे ही लोग हमारे जीवन का हिस्सा बनने लगते हैं। ओके, तो उस कुछ लोगों को पूरे तरीके से ये बात क्लियर हो चुकी है कि ये यात्रा जो है अंदर की है, ये यात्रा परमात्मा से मिलन की है और सुकून में भी होंगे डेफिनेटली वो लोग और ज्ञान से भी भरे होंगे जिनको ये चीज़ समझ आ चुकी है। उनको ये भी पता है कि जो ट्विन फ्लेम सब्जेक्ट जो इस वक्त बहुत ज़्यादा प्रचलित हो गया है और ये ट्विन फ्लेम भी कहीं बाहर नहीं है, ये ट्विन फ्लेम भी हमारे अंदर ही है। spiritual journey के अंदर ही ये ट्विन फ्लेम सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा फेमस हुआ है ना। परंतु धीरे धीरे जिस जो असेंड हो रहा होगा व्यक्ति उसको समझ आ गया होगा कि ये तो हमारे अंदर की शक्ति और शिव की बात हो रही है, ठीक है। परंतु कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको अभी इस चीज़ की क्लैरिटी नहीं है और उसमें भी कोई वैसा वाली बात नहीं है। धीरे धीरे जब वो लोग भी असेंड होंगे तो उनको भी बहुत कुछ समझ आने लगेगा कि जिस कस्तूरी को वो बाहर ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं वो कस्तूरी बाहर नहीं है, वो उनके अंदर ही है। वो एक ऐसे हिरन बने हुए हैं जो कि खुशबू को ढूंढते हुए इधर उधर भाग रही है या भाग रहा है, परंतु वो खुशबू उसके अंदर से ही आ रही है। इस बात को समझने में उन्हें कुछ समय लगेगा, पर I hope कि वो इसी लाइफ में सच्चाई को देख पाएँ और समझ पाएँ। स्पिरिचुअल अवेकनिंग के प्रोसेस में जो लोग ये क्लेम करते हैं कि वो ट्विन फ्लेम जर्नी में है और उनके spiritual connection twin flame connection के थ्रू उनकी अवेकनिंग हुई है, परंतु वो भी तो जो ट्विन फ्लेम जर्नी में है वो भी तो अवेकनिंग के प्रोसेस में ही हैं। तो वो चाहते हैं एक डिवाइन कनेक्शन को अपने जीवन में, शिव समान व्यक्ति को वो अपने जीवन में चाहते हैं या किसी शक्ति को वो अपने जीवन में चाहते हैं, किसी हाई वाइब्रेशनल सोल को वो अपने जीवन में चाहते हैं। परंतु उस तरीके की सोल को प्राप्त करना, उस तरीके के पार्टनर को प्राप्त करने के लिए पहले उन्हें वैसा बनना होगा, उस लेवल ऑफ एनर्जी पे पहुंचना होगा, तभी वो चीज़ संभव है।
अगर आप झटपटाएँ या जल्दी उसे प्राप्त करने की कोशिश करेंगे समय से पहले अपने पे काम किए बगैर, तो सिर्फ और सिर्फ दुख ही प्राप्त होगा और ये सत्य है। बहुत से क्लाइंट जिन्होंने शायद ऐसे चैनल्स को सुना जिसमें कि बस ये सिखाया जाता है कि थ्री डी यूनियन तो आपको कैसे भी करना है, जिन स्त्रियों ने, जिन महिलाओं ने, जिन पुरुषों ने ये करा, वो रोते रोते कई बारी मेरे पास आते हैं कि एक साल भी नहीं टिकी हमारी शादी, इतना लड़ाई झगड़ा कलेश हुआ, आज भी हम उसे भूल नहीं पा रहे। आज भी क्या आप किसी भी जन्म में उसे नहीं भूल पाओगे, परंतु ये सेपरेशन इसलिए हुआ क्यों? क्योंकि अभी आप उस चीज़ के लायक नहीं हो जिस चीज़ को आप प्राप्त करने की कोशिश कर रहे हो। तो पहले आपको उस चीज़ को के लायक बनना है। ओके? बहुत सारे लोग आपको ऐसा सिखाते हुए मिलेंगे कि आप ये करो, आप वो करो और ये सब चीज़ें करके जो है ना आप उसे प्राप्त कर लोगे। <laughs> कई लोग आपको मेरे जैसे मिलेंगे जो आपको कहेंगे कि देखिए आपको अपने अंदर काम करना है और अगर आप अपने अंदर काम करोगे तो सारी पॉसिबिलिटी हो जाएंगी। मैं डिवाइन कनेक्शन को ये नहीं कहती कि डिवाइन कनेक्शन नाम की कोई चीज़ नहीं होती, ऐसा नहीं कहती मैं। होती है, बिल्कुल होती है। अगर आप खुद में डिवाइन पर्सन हो, खुद प्योर हो, तो वैसे ही पर्सन आपको आपके जीवन में क्यों नहीं मिलेगा? जैसी हमारी वाइब्रेशन होती है वैसे ही लोग हमारे जीवन में आते हैं। अगर आपकी लो वाइब्रेशन है बहुत ज़्यादा, तो आप देखोगे आपके जीवन में हमेशा दुखी दुखी आ रहे टाइप के लोग आ रहे हैं। अगर आप थोड़े कामनाओं या काम इच्छाओं में ज़्यादा रहते हो तो आप देखोगे कि ज़्यादातर ऐसे लोग आपके जीवन में ज़्यादा आ रहे हैं जिनके दिमाग में हमेशा सेक्सुअल थॉट्स चलते रहते हैं। बाहर से जितने भी लोगों से आप मिल रहे हो वो आपकी इनर रिफ्लेक्शन को ही दिखा रहे हैं, समझ रहे हो? कुछ दिनों पहले गलती से एक वीडियो मेरे सामने आ गया और उस वीडियो में एक अवेकनिंग के प्रोसेस में एक महिला थी एंड वो ये कह रही थी उस वीडियो में कि मुझे मेरा ट्विन इतना अच्छा लगता है कि इतना अच्छा लगता है, इतना तो मुझे मेरे माँ बाप से भी नहीं होती कनेक्टिविटी और मेरे बच्चों से भी नहीं कनेक्टिविटी होती, इतने तो वो मुझे अपने नहीं लगते जितना मुझे मेरा ट्विन लगता है। मुझे पहली बारी में बहुत मतलब दुख लगा ये सुन के, और मुझे दूसरी बारी में ये लगा कि इस लेडी की यात्रा अभी बहुत लंबी है। जिस बच्चे को अपनी कोख से पैदा किया, जो माँ बाप उसको इतनी छत्र छाया दे रहे हैं, वो उसके साथ उसको कनेक्टिविटी नहीं फील हो रही है, उनके प्रति उसे प्रेम फील नहीं हो रहा है। सिर्फ उस बाहर का एक जो व्यक्ति है जो कहीं ना कहीं उसको अवेकन होने में मदद कर रहा है, स्पिरिचुअली ग्रो होने में मदद कर रहा है, बस उसको वही अपना लग रहा है। तो मेरे को अंदर से समझ आया, मुझे जो एंजल्स भी गाइड करने लगे, मानो आजू बाजू से कह रहे हैं कि इसकी यात्रा अभी बहुत लंबी है, इस लेडी की बहुत लंबी है, ये तो अभी उनको भी प्रेम नहीं दे पा रही है जो इसके इतने अपने हैं।
ज़्यादातर ऐसे लोगों का मून कमज़ोर होता है, चंद्रमा कमज़ोर होता है। इस जर्नी में जो लोग परमात्मा से जुड़ चुके हैं, उनके अंदर परमात्मा का अंश आने लगता है और वो सभी से प्रेम करने लगते हैं। वो सिर्फ एक व्यक्ति से प्रेम नहीं करते हैं, उन्हें सिर्फ एक व्यक्ति के प्रति दया नहीं होती है, उन्हें सारे संसार से प्रेम होने लगता है। वो सबके लिए अच्छा चाहते हैं। परंतु जो व्यक्ति अभी अपनी कामनाओं में अटका हुआ है, अभी लो वाइब्रेशन में है, उसके लोअर चक्रास हील नहीं है, वो सिर्फ एक ही व्यक्ति के पीछे जा भागता है और वहाँ से भी उसे कुछ प्राप्त नहीं होता है। सो इस कहानी में, इस यात्रा में आपको आपकी डोर जो है परमात्मा से जोड़नी है, फिर उनका अंश आप में जागृत होगा, फिर आपको सबसे प्रेम होने लगेगा, सिर्फ एक व्यक्ति से नहीं। इस स्पिरिचुअल अवेकनिंग के प्रोसेस में बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं और जब मैं उनके चार्ट्स वगैरह देखती हूँ, जैसे अभी रिसेंटली मैंने डी नाइन चार्ट को अनाउंस किया था तो बड़े सारे लोग आए और उनके जब मैंने डी नाइन चार्ट देखा, जो कि आपकी कहीं ना कहीं बताता है कि कितने कर्माज आपके क्या रिलीज़ हुए हैं, सेकंड फेज ऑफ लाइफ आपका कैसा रहेगा, इस लाइफ में आप सोल पर्पस करोगे भी कि नहीं करोगे, या फिर क्या दिख रहा है, कौन से कर्म हैं जो आपने रिलीज़ करने हैं अपने ज़िंदगी के दूसरे हिस्से में। जब मैंने वो रीडिंग अनाउंस करी तो बहुत सारे नए लोग मेरे पास आए। नए लोग क्यों? पुराने तो मेरे क्लाइंट्स हैं और 80% उनमें से हील भी हैं। अब ये नए लोग कौन से थे जो काफ़ी लंबे समय से डिज़ायर्स में अटके हुए हैं, जो कई सारे ऐसे चैनल को फॉलो करते हैं जो बस चैनलिंग चैनलिंग वीडियोस के आधार पर ही अपने चैनल को चला रहे हैं और जो बेचारे बैठ के बस व्यूअर ये सोच रहे हैं कि कल ही या परसों ही या बस इसी साल के अगले साल बस हमारा यूनियन हो जाए। तो ऐसे बहुत से लोग निकल के मेरे पास आए और उन्होंने अपने चार्ट्स दिखाए और उनके चार्ट्स में मैं आपको बताऊँ कि उफ, मतलब इतने कर्माज अभी दिख रहे थे कि क्या बताऊँ मैं। मतलब उनको ऐसी डिज़ायर्स रखनी ही नहीं चाहिए, उनको सिर्फ खुद पे काम करना चाहिए और जैसे जैसे वो खुद पे काम करेंगे वैसे वैसे उनकी वो हैवी कर्मा रिलीज़ होंगे एंड then तब पॉसिबिलिटीज़ बननी शुरू होगी। एक क्लियर पिक्चर जब उनके सामने आई तो बहुत सारे लोग, मतलब मैं ये कहूँगी हड़बड़ा से गए कि ये क्या, क्योंकि उनके दिमाग में तो ऐसा भरा हुआ है कि बस अब तो कल ही होता है या परसों ही होता है। यहाँ जितने भी लोग हैं, जितने भी सोल कम्युनिटी में लोग हैं, हर किसी की यात्रा अलग है, हर किसी के कर्म भी अलग हैं, हर किसी की लर्निंग लेसन्स भी अलग हैं। तो कैसे कोई चैनलिंग वीडियोज़ या किसी एक के कहने पे जो है अपनी ज़िंदगी के उस पे बैठा हुआ है कि बस अब कल ही होता है कि परसों ही होता है कि बस, नहीं, ऐसे भ्रम में ना रहें आप लोग।
इसी दौरान जब मैं वो चार्ट्स देख रही थी, एक बहुत ही प्यारी, एक रिस्पेक्टेड सी मेरी क्लाइंट आई और नहीं थी वो, उन्होंने बड़े प्यार से मुझे बोला कि देखिए मैं बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करती हूँ इन सब चीज़ों पे, लेकिन लोग बोलते हैं कि ज्योतिष या एस्ट्रोलॉजी को फॉलो नहीं करना चाहिए, तो फॉलो तो फिर डिज़ायर्स को भी नहीं करना चाहिए, <laughs> है ना। और जैसे कि सदगुरु बोलते हैं कि लोगों को हीलिंग भी नहीं भेजनी चाहिए, कर्म बनते हैं, है ना। बहुत सारी चीज़ें हैं जो नहीं करनी चाहिए पर लोग करते हैं और कर रहे हैं। इन्होंने ही, ये जो मेरी रिस्पेक्टेड क्लाइंट थी, इन्होंने मुझे बताया कि देखिए उर्वशी, मैंने बहुत सारी चीज़ें करी हुई हैं। उन्होंने मुझे बताया कि मैंने रेकी, करुणा, रेकी, प्राणिक हीलिंग, लामा फेरा, मैग्नीफाइड हीलिंग, बहुत सारी चीज़ें बताई। और सिर्फ इन्होंने नहीं, ऐसे मुझे बहुत लोग आते हैं जो मुझे बताते हैं कि हमने ये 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 सारी चीज़ें कर रखी हैं। परंतु मैं हैरान हो जाती हूँ कि अगर आपने इतना कुछ किया हुआ है तो फिर इतने परेशान क्यों हो, फिर तो बैलेंस होकर अपने जीवन को जियो। मैंने तो ये सारी चीज़ें कुछ भी नहीं करी, ना रेकी ना लामा फेरा, पर हाँ मैं साधना मार्ग से जुड़ी हुई हूँ, मैं साधना करती हूँ और उसी से रिलेटेड मुझे बहुत गाइडेंस आती है कि अब और इस चीज़ में आगे बढ़ो। तो वो जो मेरा साधना मार्ग है वो मुझे प्रोटेक्ट करके रखता है इस यात्रा में। और अब आगे और क्या करना है वो भी मुझे गाइडेंस आती है कि इस साधना मार्ग में अब और क्या चीज़ें मेरे को आगे करनी है। तो मैं जि, जिस चीज़ को, तो हीलिंग के जिस मार्ग से मैं जुड़ी हुई हूँ, मैं ये देखती हूँ कि उस चीज़ से जुड़ने के बाद मेरे अंदर की डिज़ायर्स बहुत कम हो गई, मेरे अंदर के जो डार्कनेस थी वो बहुत कम हो गई और कहीं ना कहीं ये मार्ग मुझे मेरे अंदर की दोनों एनर्जीज़ को बैलेंस कर रहा है और मुझे बहुत प्रोटेक्ट भी कर रहा है। कितने प्रकार के लोग मेरे पास आ रहे हैं, लेकिन उनकी एनर्जीज़ का मेरे ऊपर ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो जो मेरी, जो मेरा मार्ग है, जो मेरी साधना है, वो मुझे पूरा प्रोटेक्ट करके रखती है और कोई डिज़ायर्स भी नहीं है उस तरीके की जो कि मुझे बेचैन करे। परंतु मैं लोगों को देखती हूँ कि बहुत कुछ वो क्लेम करते हैं, बहुत कुछ मुझे बताते हैं कि ये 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 चीज़ें हमने सारी करी हैं, परंतु मैं फिर भी देखती हूँ कि वो काफ़ी डिज़ायर्स में हैं, बेचैन है, परेशान हैं। मैं ना पूरी तरीके से रिस्पेक्ट करती हूँ इन विदेशी हीलिंग टेक्निक्स की, बहुत ज़्यादा। इवन कुछ कुछ चीज़ें मेरा खुद का भी सीखने का मन करता है और फिर परमात्मा की जब इच्छा होगी, जब बनेंगे वो संयोग, तो मैं भी सीखूँगी। जब मेरे को जैसे रेकी सीखने का, लेवल वन सीखने का मेरा मन करता है तो मैं ज़रूर सीखूँगी। तो जैसे मैं ये देखती हूँ कि जैसे मैं साधना मार्ग से हूँ, ठीक है ना, मैं देवी की भक्त हूँ, भगवान की पूजा आराधना, रिलीजियस चीज़ों को फॉलो करना, ये मेरे अंतरात्मा से आता है। लेकिन एट द सेम टाइम मैं विदेशों की ये जो टेक्निक है इसकी भी मैं बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ।
परंतु मैं कुछ लोगों को देखती हूँ कि वो जो है इन सारी जो विदेशी टेक्निक्स हैं हीलिंग की, उसको दिल खोल के स्वीकार करते हैं और अपने देश की जो संस्कृति, संस्कार, ज्ञान और विज्ञान है उसके बारे में बड़े अजीब तरीके से बात करते हैं कि अरे इसे फॉलो नहीं करना चाहिए, इस पे निर्भर नहीं होना चाहिए। निर्भर तो किसी भी चीज़ पे नहीं होना चाहिए, सिर्फ इस पे नहीं, किसी भी चीज़ पे निर्भर नहीं होना चाहिए, ठीक है। सो मैं बस आप लोगों से एक ही बात कहूँगी कि जैसे दिल खोल के आप इस अवेकनिंग की जर्नी में स्वीकार करते हो विदेशों के संस्कारों को, विदेशों की हीलिंग टेक्निक्स को, वैसे ही अपने देश के जो ज्ञान और विज्ञान है उसका भी सम्मान करें। ये हमारे देश के संस्कार हैं, ये हमारे देश का ज्ञान है, विज्ञान है। विदेशी यहाँ पे आके इसको सीख के जाके अपने देश के लोगों को बताते हैं, तो हमारे देश के लोगों को भी इसका सम्मान करना चाहिए। बड़े सारे जो है बड़े बड़े जो गुरु हैं, कई बारी वो कहते हैं कि इस पे निर्भर नहीं होना चाहिए, और वो मैं भी कहती हूँ कि इस पे निर्भर नहीं होना चाहिए। spiritual journey में जो लोग होते हैं वो अपनी वाइब्रेशन से सब कुछ जो है क्रिएट करते हैं। उनकी खुद की वाइब्रेशन अगर हाई है तो सब कुछ होने लगता है। उनकी खुद की वाइब्रेशन डिज़ायर्स पे अटकी हुई हैं, लो वाइब्रेशनल में वो कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाते। तो आपकी तो जो पावर है वो आपकी वाइब्रेशन है, परंतु इसका मतलब ये नहीं है कि आपने जो है वैदिक एस्ट्रोलॉजी का जो है मजाक उड़ाने लग जाना है या अपमान करने लग जाना है। हमारे जो स्पिरिचुअल गुरुज़ हैं वो कई और भी ऐसी बातें आजकल बोल रहे हैं कि जैसे हीलिंग नहीं देनी चाहिए किसी को, उससे भी कर्मा बनते हैं और और बहुत सी चीज़ें। लेकिन देखिए <clears throat> हमें भी आ, सुनते हम सब कुछ ही हैं, ठीक है ना, सब कुछ ही बाहर से सुन रहे हैं हम, परंतु हमें हमारी आत्मा की भी सुननी है। जैसे मेरी आत्मा कहती है कि निर्भर किसी भी चीज़ पे नहीं होना है, सम्मान करना है हर चीज़ का, चाहे वो अपने देश की हो चाहे विदेश की हो। और वैदिक एस्ट्रोलॉजी जो है वो अपने आप में एक विज्ञान है, बहुत गहन है, बहुत डीप है, और इसको समझने के लिए इंटेलेक्चुअल माइंड चाहिए। ये कोई पाँच छः दिन में सीख जाने वाली टेक्निक नहीं है, इसको सीखने में सालों लग जाते हैं। तो <clears throat> थोड़ा सा वैदिक एस्ट्रोलॉजी के बारे में आज बात करते हैं। वैदिक शास्त्र एक प्रकार का विज्ञान है जो आकाश में स्थित सूर्य, चंद्रमा, नौ ग्रहों और नक्षत्रों का अध्ययन करता है। पृथ्वी पर रहने वाले मनुष्य के जीवन पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा बताता है। हमारी भारतीय संस्कृति वेदों पर आधारित है। वेदों में ना सिर्फ धार्मिक बल्कि चिकित्सा विज्ञान, खगोल विज्ञान, भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान जैसे विषयों का विस्तृत वर्णन मिलता है। भारतीय ज्योतिष विद्या का जन्म भी वेदों से हुआ है। वेदों से जन्म लेने के कारण ही इसे Vadik jyotish कहा जाता है।
जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि वैदिक जो शास्त्र जो है या Vadik jyotish जो है वो सिर्फ ज्ञान नहीं है, विज्ञान है। आकाश में स्थित सूर्य, चंद्रमा, नौ ग्रहों, नक्षत्रों का अध्ययन करता है। पृथ्वी पर रहने वाले मनुष्य के जीवन पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, जीवन पर उसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये सब बताता है Vadik jyotish. Vadik jyotish की गणना करते समय राशि चक्र, नवग्रह, जन्म राशि को आधार बनाया जाता है। राशियों का निर्माण नक्षत्रों से हुआ है। तारा समूह को नक्षत्र कहते हैं। कुल नक्षत्रों की संख्या 27 है। प्रत्येक नक्षत्र तेरह डिग्री बीस मिनट का होता है। राशि चक्र में प्रत्येक राशि में 30 डिग्री होती है। राशि चक्र में सबसे पहला नक्षत्र अश्विनी है। नवग्रह सूर्य, चंद्रमा, मंगल, गुरु, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु, केतु को नवग्रह के नाम से जाना से जाना जाता है। सभी ग्रह प्लैनेट्स अपने गोचर में भ्रमण करते हैं। राशि चक्र में कुछ समय के लिए ठहरते हैं, राशि फल प्रदान करते हैं। राहु और केतु को आभासीय ग्रह माना जाता है। इनका वास्तविक वास्तविक अस्तित्व नहीं है। ये दोनों राशि मंडल में गणितीय बिंदु के रूप में स्थित है। पृथ्वी अपने अक्ष पर 24 घंटे में एक चक्कर लगाती है, जिससे दिन और रात पूरा होता है। पृथ्वी पश्चिम में पूर्व दिशा में घूमती है। इसी कारण सभी ग्रह, नक्षत्र और राशियां 24 घंटे में एक बार पूर्व से पश्चिम दिशा में घूमती हुई दिखाई देती है। जब कोई बालक जन्म लेता है, उसे उस समय अक्षांश और देशांतर में जो राशि पूर्व दिशा में उदित होती है, वह राशि व्यक्ति का जन्म लगन कहलाती है। जन्म के समय चंद्रमा जिस राशि में बैठा होता है, उस राशि को जन्म राशि या चंद्र लगन कहते हैं। Vadik jyotish में सूर्य ग्रह को ऊर्जा, पराक्रम, सम्मान, पिता, आत्मा का कारक माना जाता है। सभी ग्रहों का राजा भी सूर्य को कहते हैं। सूर्य के प्रकाश से सभी ग्रह और तारों में प्रकाश आता है। जातक की किसी भी व्यक्ति की कुंडली में जब सूर्य की स्थिति बहुत मजबूत होती है तो उसे बहुत से फायदे मिलते हैं। उसे नौकरी, सम्मान, उच्च पद प्राप्त होता है। वह लीडर बनकर भी उभरता है। Vadik jyotish में चंद्र को बहुत मान्यता दी गई है। सभी ग्रहों में चंद्रमा को मन, माता, धन, जल और यात्रा का कारक माना गया है। जिन चंद्र जिन जातकों का चंद्र पीड़ित होता है या कमज़ोर होता है, उनका मन हमेशा व्याकुल रहता है, बेचैन रहते हैं, डिप्रेशन रहता है ऐसे लोगों को। जातक की किसी भी व्यक्ति की कुंडली में जब चंद्रमा शुभ स्थान में बैठा होता है तो वह जातक का मनोबल बहुत बड़ा हुआ होता है, यानी कि वो बहुत पॉजिटिव होता है और वो बहुत अच्छा एक हीलर भी बन सकता है। उसके अंदर बहुत अच्छा एक पॉजिटिविटी रहती है। Vadik jyotish के अनुसार जन्म के समय चंद्रमा जिस राशि में स्थित होता है वह जातक की चंद्र राशि कहलाती है। चंद्र ग्रह कमजोर होने से व्यक्ति को मानसिक तनाव, डिप्रेशन, अवसाद जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कितना कुछ आपका एस्ट्रोलॉजी चार्ट जो है या एस्ट्रोलॉजी Vadik jyotish जो है बताता है, परंतु ये बहुत डीप है, गहरा है और सिर्फ गहरे ही लोग यहाँ तक जा सकते हैं। इस जर्नी में हमारा बड़ा मन करता है कि हम गहराइयों में जाएं, हम हर चीज़ की तह तक जाएं कि ये क्यों हुआ, वो क्या है, क्या नहीं है, हर चीज़ को जानना चाहते हैं। तो अगर आप थोड़ा सा एस्ट्रोलॉजी को अध्ययन करें, इसकी गहराई में जाएं, इसको सिर्फ भविष्यवाणी तक ना समेट के रखें, ठीक है ना, इससे डरे नहीं, सिर्फ इसको समझें तो आपको बहुत मज़ा आने लगेगा। आपको बहुत से पर्दे जो आपकी आंखों के आगे पड़े हुए हैं वो हटने लगेंगे। मंगल ग्रह, मंगल बहुत इंपॉर्टेंट प्लानट है कुंडली में। मैं मंगल को लेके एक अलग सा वीडियो बनाऊंगी, बहुत आपको अच्छा लगेगा वो वीडियो। तो मंगल ग्रह ज्योतिष विज्ञान के अनुसार मंगल ग्रह को शक्ति कहा जाता है। साहस, क्रोध, उत्तेजना, शस्त्र, छोटे भाई का कारक माना जाता है। जिन जातकों का मंगल अच्छा होता है वह स्वभाव से बहुत साहसी होते हैं, किसी से भी नहीं डरते हैं, उन्हें युद्ध में विजय प्राप्त होती है। परंतु परंतु यदि मंगल की स्थिति सही ना हो, सही स्थान पे बैठा ना हो, यही सही राशि के साथ ना हो, तब बड़े नकारात्मक फल एक्सपीरियंस होते हैं। तो ऐसे ही सारे प्लैनेट्स को अगर आप धीरे धीरे समझोगे तो आपको बहुत कुछ समझ आने लगेगा। सूर्य जैसे आपके पिता को रिप्रेजेंट करता है, सूर्य आपकी आत्मा को भी रिप्रेजेंट करता है। तो अगर आप थोड़ा गहराई में जाओगे, अपने एस्ट्रोलॉजी चार्ट को खोलोगे, तो आपको आपके पिता का जो नेचर था या आपके आप अंदर से कैसे हो, वो आपको बहुत स्पष्ट तरीके से अपने चार्ट के अकॉर्डिंग दिखने लगेगा। तो इसको ना एक विद्या की तरह लो, एक ज्ञान की तरह लो, एक विज्ञान की तरह लो, तो बहुत मज़ा आने लगेगा। जैसे मैंने पहले कहा कि हर फील्ड में कुछ बहुत बुरे लोग आते हैं और कुछ बहुत अच्छे लोग आते हैं। ज्योतिष में भी डेफिनेटली ऐसा रहा होगा, कोई तो ज्ञानी हुए जिन्होंने काफ़ी कुछ बताया, और कोई जो है इस तरीके के चोर टाइप के, नीच टाइप के लोग आए जिन्होंने सिर्फ इसको समेट के रख दिया, इसको भविष्यवाणी तक ही बना दिया कि इतना विज्ञान जो है उसको समेट के बना दिया, बस इतना कि ये एक भविष्यवाणी करने लायक चीज़ है बस, ठीक है। तो मैं बस एक ही चीज़ कहूँगी दोस्तों कि जैसे आप विदेशों की बड़ी सारी हीलिंग टेक्निक सीखते हैं, है ना, और उन्हें स्वीकार करते हैं और उनकी उनसे बेनिफिट लेते हैं, वैसे ही आप अपने देश की भी जो चीज़ें हैं, जो हमारा आ, हमारी संस्कृति है, हमारा ज्ञान है, हमारे वेदों से आई हुई चीज़ें हैं, उन्हें भी देखें। क्या हो गया, क्लियर पिक्चर दे रहा है, ठीक है। अगर कोई चीज़ गलत भी दिखाई दे रही है आपको, कोई बात नहीं, कम से कम आपको पता तो चल रहा है ना कि यहाँ मेरा कर्मा डैमेज है, इसी को तो मुझे ठीक करना है। प्रॉब्लम क्या है? सच्चाई देखने में डर थोड़ा ना लगना चाहिए। आपको पता तो चले कि एग्जैक्टली मुझे काम कहाँ पे करना है। मंगल नीच का अगर आपकी कुंडली में हो रखा है तो आपको आपके मूलाधार चक्र पे काम करना है। बृहस्पति नीच का हो रखा है तो अपने मणिपुर चक्र को सही करो, सोलर प्लेक्सस चक्र पे काम करो, अच्छे गुरुओं को सुनो, अच्छी किताबें पढ़ो। कितनी क्लियर पिक्चर देता है, पर पता नहीं <laughs> क्या बना दिया है मतलब। ओके that's it. ये था मेरा आज का वीडियो। I hope आप लोगों को अच्छा लगा। Thank you so much, bye bye, take care.